साउथ सिनिमा के सूपरस्टार जूनियर एंटियार इन दिनों फिल्म वार्टू की शूटिंग के लिए मुंबई आये हुए हैं बताने के एंटियार इस दौरान पत्नी लक्षमी के साथ नसर आए इन बड़े स्टार्स को एक साथ एक फिल्मी जगत में इनके किसी नए प्रुजिक्ट के जर्चे तेज हो गए हैं ऐसी खबरे हैं कि करन जोहर इन आक्टर्स के साथ एक बड़ी फिल्म प्लान कर रहे हैं जिखां ट्रिपल र की जबर्दस सफलता के बाद से जूनियर एंटियार हिंदी फिल्मों में भी आने की तयारी कर चुके हैं हिंदी आउडियन्स ने उन्हें इतना प्यार दिया है कि आने वाले वक्त में आक्टर को रितिक रोशन की वार टू में देखा जाएगा ऐसे में माना जा रहा है कि एंटियार का रनबीर और आलिया के साथ स्पोट होना इनकी किसी नई फिल्म की प्लानिंग लग रही है वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो एंटियार का कनेक्शन भ्रहमासर से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आपको बता दे कि जिनर के दौरान भ्रहमासर के डारेक्टर आयान मुखर जी भी साथ स्पोट हुए दरसल आलिया भट रनवीर कपूर और जौनियर एंटियार करन जोहर को साथ देखने के बाद कई यूजर्स कॉमेंट कर ब्रहमासर के देव मिलने की बात कह रहे हैं जी हाँ बहुत से लोगों का मानना है कि ब्रहमासर के पार्टू में जौनियर एंटियार देव के रोल में असरा सकते हैं कुछ ऐसे भी हैं जो करन जोहर आयान मुखर जी से ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि एंटियार को देव का रोल मिलना चाहिए फिलाल ऐसा होगा या नहीं ये तो आने वाले टाइम में पता चलेगा लेकिन इतना तह है कि अगर ये हो गया तो बॉक्स ओफिस पर जूनियर एंटियार के नाम की सुनामी आना तह है बतादे कि जहां रनबीर कपूर इस दौरान क्लीन शेब लुक में दिखाई दिए वहीं वो पत्णी आलयावट का हाथ था में नसरijd रन्बीर कपूर और आलिया भट परफेक्ट कपल की तरहा दिखाई दिए रन्बीर आल ब्लाक लुक और आलिया भट सफेद रंगी फ्लोरल वन शोल्डर ओफ गाउन में नज़र आई जोनियर एंटियार भी आल ब्लाक लुक में बेहद हैंसम लग रहे थे उनकी पतनी ओफ शोल्डर टॉप और स्कर्ट में दिखाई दी करन जो हर भी ब्लाक आउटफिट में नज़र आए तो वही रतिक रौशन गल्फरिंट सबाजाद के साथ कैजवल लुक में दिखाई दिये